हेलो एवरीवन, मेरा नाम मोहित जयपुरी है और आज के इस वीडियो में हम लोग Photoshop Toolkit के सबसे लेटेस्ट वर्जन के बारे में देखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं फ़ोटोशॉप स्टार्ट कर लेता हूँ। फ़ोटोशॉप सी एस थ्री मैंने स्टार्ट कर लिया है और अब मैं P S toolkit start कर लेता हूँ। मैंने पी एस टूल किट के आइकॉन पर डबल क्लिक किया और हमारा Photoshop Toolkit स्टार्ट हो रहा है। ओके, ये देखिए, ये है इसका इंटरफेस, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर आप क्लिक करके और भी जो ढेर सारे वर्क स्पेस हैं उनको ओपन कर सकते हैं। Photoshop Toolkit में album designing, retouching, colour correction, passport, background change, photo से रिलेटेड सारे काम होते हैं। ये देखिए, यहाँ पर एक एक्टिव ऑल का एक बटन दिया हुआ है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे सभी वर्क स्पेस एक्टिव हो जाएंगे। यहाँ पर से आप डीएक्टिव ऑल करेंगे तो सभी डीएक्टिवेट हो जाएंगे। आपको जिस समय जो भी करना है आप अपने काम से रिलेटेड वर्क स्पेस को आप ऑन कर लीजिएगा। फिलहाल मैं आपको Album Designing करना बताऊंगा, तो हम लोग यहाँ पर Album Designing से रिलेटेड वर्क स्पेस को ऑन कर लेते हैं। ये देखिए, मैंने यहाँ पर से Album Designing रिलेटेड जितने भी वर्क स्पेस हैं उनको मैं ऑन कर लेता हूँ। ओके, ये देखिए, यहाँ पर आप डबल क्लिक करके होम बटन में जा सकते हैं। मतलब ये होम बटन है। जैसे ये देखिए, मैं पीएसडी टेम्पलेट के ऑप्शन को ऑन करता हूँ, यहाँ पर पीएसडी टेम्पलेट्स ओपन हो जाएंगे। जैसे ही मैं होम बटन पर क्लिक करूँगा वापस हमारा इंटरफेस ऐसा हो जाएगा। मैं इमेज पे क्लिक करूँगा, इमेज का सेक्शन ऑन हो जाएगा। मैं जैसे ही होम बटन पे क्लिक करूँगा हम लोग वापस जाएंगे। जैसे ही मैं फ्रेम बटन पे इस फ्रेम के वर्क स्पेस पे क्लिक करूँगा ये ओपन हो जाएगा। जैसे ही हम लोग इस बटन पे क्लिक करेंगे हम लोग वापस जा सकते हैं। यहाँ पर जहाँ पर Photoshop Toolkit लिखा हुआ है, यहाँ पर आप राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मिनिमाइज, क्लोज और स्टार्ट अनदर पैनल का ऑप्शन दिया हुआ है। जैसे यहाँ पर देखिए, मैंने इसे मिनिमाइज कर दिया, मैक्सिमाइज। ओके, सबसे पहले जब भी आप काम करना शुरू करेंगे आपको सबसे पहले क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। आपको यहाँ पर सेटिंग में जाना है और अपने फ़ोटोशॉप का वर्जन सेलेक्ट करना है। यहाँ पर देखिए, मैंने सी एस थ्री सेलेक्ट करके रखा है। अगर आप फ़ोटोशॉप का कोई दूसरा वर्जन इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पर से आप वर्जन सेलेक्ट कर लीजिएगा। ये फ़िलहाल फ़ोटोशॉप सी सी 2022 जो कि लेटेस्ट वर्जन है फ़ोटोशॉप का, उसको भी सपोर्ट करता है। तो मैंने यहाँ पर सेलेक्ट किया है सी एस थ्री। ओके, इसे मैं यहाँ रख देता हूँ। ये देखिए, मैं यहाँ पर पीएसडी टेम्पलेट पैनल को, मतलब इस वर्क स्पेस पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पर पीएसडी टेम्पलेट्स हैं। यहाँ पर आप देखिए ढेर सारे पीएसडी टेम्पलेट्स को मैंने लोड करके रखा है। ये कैसे लोड होता है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखिए एक फोल्डर का आइकॉन बना हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर add folder, delete folder, refresh और ओपन फोल्डर का ऑप्शन आता है। और आप जितने भी फोल्डर्स लोड करेंगे उनकी लिस्ट यहाँ पर बनती जाएगी। इस पर आप क्लिक करेंगे, हाइड अनहाइड कर सकते हैं। जैसे इस फोल्डर को मैं डिलीट कर देता हूँ, मैंने डिलीट बटन पे क्लिक किया, यस, डिलीट हो गया। ये देखिए, अब मैं दोबारा ऐड करता हूँ। मैंने इस बटन पे क्लिक किया, ऐड, और जहाँ पर भी आपने अपने पीएसडी टेम्पलेट्स को रखा है, उस लोकेशन पे जाना है और यहाँ पर से आप उसे लोड कर लीजिए। जैसे मैंने यहाँ पर पीएसडी टेम्पलेट ये है, ओके किया तो मेरे सारे पीएसडी टेम्पलेट्स यहाँ पर लोड हो गए हैं। इसी तरीके से जब आप इमेज कैटेगरी में जाएंगे तो यहाँ पर दिया हुआ है ऐड करने का ऑप्शन। यहाँ पर मैंने दो फोल्डर को ऐड करके रखा है। ये देखिए, दो फोल्डर्स को ऐड किया है मैंने। मुझे एक फोल्डर डिलीट करना है, इमेज टू को डिलीट करना है मुझे, तो मैंने इसे सेलेक्ट किया, डिलीट कर दिया। ये देखिए, अब बस यहाँ पर एक फोल्डर है, इमेज का फोल्डर। यहाँ पर जो सेकंड आइकॉन है ये थंबनेल सेटिंग दी हुई है। यहाँ पर आप थंबनेल के साइज सेट कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर चार सेलेक्ट किया तो यहाँ पर चार थंबनेल्स बन रहे हैं। अगर मैंने यहाँ पर थ्री सेलेक्ट किया, थ्री थंबनेल बन रहे हैं। यहाँ पर मैंने सेलेक्ट किया टू, यहाँ पर टू थंबनेल बन रहे हैं। उसके नीचे यहाँ पर रेंडर स्टाइल दिया हुआ है। इस पर आप देखिए, मैंने ब्लैक सेलेक्ट किया तो थंबनेल कुछ इस तरीके से नज़र आएंगे। और अगर मैंने यहाँ पर रेंडर स्टाइल एक्सपी किया, ऐसा नज़र आएगा। अगर मैंने यहाँ पर जूमिंग किया तो ये जब भी आप किसी भी फ़ोटो के ऊपर अपना माउस पॉइंटर लेके जाएंगे तो वो जूम होगा। तो ये कब काम आता है, जैसे मान लीजिए आपने थंबनेल साइज फोर रखा है और यहाँ पर से जूमिंग ऑप्शन रखा है, तो ये देखिए आप कौन सी इमेज है उसको बेटर तरीके से जज कर पाएंगे। तो यहाँ पर फ़िलहाल मैं रेंडर स्टाइल डिफ़ॉल्ट रखता हूँ और थंबनेल साइज में रख देता हूँ टू। और यहाँ पर है यूज्ड इमेज सेटिंग। यहाँ पर आप जिस भी इमेज को यूज करते हैं उसको मार्क कलर कर सकते हैं, उसे हाइड कर सकते हैं, या फिर यूज्ड फोल्डर में भेज सकते हैं, और या फिर यूज्ड फोल्डर में भेज के भी हाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पर थंबनेल से रिलेटेड भी ढेर सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। चलिए मैं होम बटन पे क्लिक करके अब वापस जाता हूँ और इस वीडियो में आपको एक छोटा सा एक ऑप्शन है वो दिखाता हूँ। मैं पीएसडी टेम्पलेट कैटेगरी में गया और मैं यहाँ राइट क्लिक करूँगा तो यहाँ पर देखिए पीएसडी से रिलेटेड ऑप्शंस आ रहे हैं। मैं इमेज कैटेगरी में जाऊँगा, राइट क्लिक करूँगा तो यहाँ पर इमेज से रिलेटेड ऑप्शंस आएंगे। अगर मैं फ्रेम कैटेगरी में जाऊँगा तो यहाँ पर फ्रेम से रिलेटेड ऑप्शंस आएंगे। तो सबसे पहले मैं जाता हूँ, एक न्यू पेज ले लेता हूँ। मैं फ़िलहाल पीएसडी पे काम नहीं कर रहा हूँ, मैं एक न्यू ब्लैंक पेज लेता हूँ। मैं राइट क्लिक करूँगा, यहाँ पर न्यू ब्लैंक पेज का ऑप्शन सेलेक्ट करूँगा। यहाँ पर ढेर सारे अलग-अलग पेज के साइज दिए हुए हैं। आप चाहें तो फाइल मेनू में जाके मैनुअली भी पेज क्रिएट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर और भी ऑप्शंस दिए हुए हैं, चेक बॉक्स आप देख सकते हैं। मैंने यहाँ पर फिलहाल किसी भी चेक बॉक्स को ऑन नहीं किया, बस एक सिंगल चेक बॉक्स ऑन है, क्रिएट किया, बारह छत्तीस का एक पेज आ गया। मैं दोबारा राइट क्लिक करूँगा, क्रिएट न्यू ब्लैंक पेज। यहाँ पर देखिए मैं सिंगल टोन बैकग्राउंड सेलेक्ट करूँगा और क्लिक करूँगा तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर कलर का ऑप्शन आ जाएगा और ये आपका बैकग्राउंड रेडी हो गया। मैं दोबारा यहाँ राइट क्लिक करता हूँ, क्रिएट न्यू ब्लैंक पेज। यहाँ पर मैं ड्यूल टोन ले लेता हूँ और मैं यहाँ पर से क्रिएट गाइड्स भी कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पर जैसे ही क्रिएट बटन पे क्लिक किया, यहाँ पर से आप ये देखिए मैंने इस साइड ये कलर ले लिया। ओके, यहाँ पर guide one M M, one point five M M, जितना भी आपको सेलेक्ट करना है आप सेलेक्ट कीजिए, ओके कीजिए और यहाँ पर आप काम करना शुरू कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर एक न्यू फ्रेम का ऑप्शन दिया हुआ है, क्रिएट न्यू फ्रेम्स। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये ऑप्शन ओपन हो जाएगा। ये बहुत शानदार ऑप्शन है। ये देखिए ये कैसे काम करता है। यहाँ पर करीब सौ फ्रेम्स दिए हुए हैं अलग-अलग। आप जिसे भी आप सेलेक्ट करेंगे राइट साइड पे आपको उसका प्रीव्यू आएगा। यहाँ पर से आप कितने फ्रेम्स चाहते हैं वो सेलेक्ट कर सकते हैं। फ्रेम के बीच में डिस्टेंस क्या होना है ये सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको स्ट्रोक देना है नहीं देना है ये सब सेलेक्ट कर सकते हैं। फ्रेम का रेशियो क्या होगा, स्क्वायर होगा या सिक्स बाई फोर होगा, हॉरिजॉन्टल होगा, वर्टिकल होगा, ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल ये देखिए मैंने फ़िलहाल सिर्फ क्रिएट फ्रेम किया, एक ही फ्रेम यहाँ पर क्रिएट हो गया है। ये देखिए मैंने इसे यहाँ रख दिया। मैं यहाँ दोबारा राइट क्लिक करूँगा और क्रिएट न्यू फ्रेम्स ऑप्शन दोबारा स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर से मैं कोई दूसरा फ्रेम सेलेक्ट कर लेता हूँ। चलिए मैंने ये फ्रेम सेलेक्ट कर लिया। ये मुझे चार चाहिए, लेफ्ट टू राइट, मतलब लेफ्ट से राइट साइड मुझे दो चाहिए, up and down top to bottom दो चाहिए। ये देखिए, और मुझे वाइट कलर का स्ट्रोक चाहिए। क्रिएट फ्रेम बटन पर क्लिक किया, ये देखिए फ्रेम्स क्रिएट हो रहे हैं, फ्रेम्स क्रिएट हो गए। इसी तरीके से मैं दोबारा एक न्यू पेज लेता हूँ, create new frame, create new blank page, dual tone, create. इस साइड मैंने डाल दिया ग्रे कलर और इस साइड रहने दिया white colour. Okay, right click, create new frames. मैंने यहाँ पर एक ये नॉर्मल बना लिया। अब right click, create new frames, left to right मुझे चाहिए थ्री और ये चाहिए vertical. Create frames, frame create हो रहे हैं, इसे मैंने यहाँ रख दिया। Right click, create new blank page, dual tone, create. Left side मैंने वाइट रखा और राइट साइड मैंने हल्का सा ब्लू दे दिया। Right click, create new frames. यहाँ पर ढेर सारे फ्रेम्स हैं जिसे भी आप यूज करना चाहें आप कर सकते हैं। जैसे ये फ्रेम है, मैं चाहता हूँ ये चार बन जाए, दो दो, या फिर मैं चाहता हूँ सिर्फ दो बने, लेफ्ट टू राइट दो, या फिर चलिए मैं चाहता हूँ टॉप टू बॉटम, ऊपर और नीचे एक एक बन जाए, तो यहाँ टॉप टू बॉटम टू किया, क्रिएट फ्रेम बटन पे क्लिक किया, यहाँ पर दो फ्रेम रेडी हो गए। ये देखिए मैंने दोबारा राइट क्लिक किया, क्रिएट न्यू फ्रेम, एक मुझे वर्टिकल चाहिए, क्रिएट, ये देखिए वर्टिकल आ गया। Right click, create new frames, यहाँ पर से मैंने ले लिया है टॉप टू बॉटम मुझे चाहिए थ्री और इस बार मुझे ये वाला फ्रेम चाहिए, क्रिएट फ्रेम्स। ये देखिए यहाँ पर तीन फ्रेम क्रिएट हो गए, इसे मैंने यहाँ रख दिया। Right click, create new frame, यहाँ पर से मैं कोई दूसरा फ्रेम ले लेता हूँ।
ओके, क्रिएट फ्रेम, ये देखिए, और इसका साइज मैं यहाँ पर छोटा कर देता हूँ। चलिए मैं इसे डिलीट कर देता हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर फ्रेम के वर्क स्पेस में जा सकते हैं। यहाँ पर ढेर सारे फ्रेम्स दिए हुए हैं। ये जेपीजी फ्रेम, ये जेपीजी मास्क फ्रेम है, यहाँ पर पीएसडी फ्रेम दिए हुए हैं ढेर सारे, यहाँ पर पीएनजी फ्रेम दिए हुए हैं। आपको बस डबल क्लिक करना है और वो फ्रेम आके यहाँ पर सेट हो जाएगा। ये देखिए, इसे आप बाद में डुप्लीकेट भी करना चाहें कर सकते हैं। और इनमें इमेज फिल करना बिल्कुल आसान है। आप बस किसी भी फ्रेम को सेलेक्ट कीजिए, फ़ोटो में डबल क्लिक कीजिए, वो फ़ोटो वहाँ पर जाके सेट हो जाएगा। फिलहाल आप देखिए हमने मार्किंग को ऑन करके नहीं रखा है, इसलिए इसमें कुछ भी मार्किंग वार्किंग नहीं हुआ है। मैंने फ्रेम सेलेक्ट किया, फ़ोटो पे डबल क्लिक किया, फ़ोटो वहाँ पर जाके सेट हो जाएगा। ये देखिए, आप चाहें तो मल्टीपल फ्रेम्स को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ये देखिए, मैंने ये सेलेक्ट किया, शिफ्ट बटन दबाए रखते हुए तीन सेलेक्ट किया। अब मैं यहाँ पर से एक दो तीन, ये तीन फ़ोटो लूँगा, लेकिन फ़िलहाल मैं उसमें मार्किंग करना चाहता हूँ, मार्क कलर। ओके, मैंने मार्क कलर को ऑन कर दिया है। अब देखिए एक दो तीन, right click, fill serial number wise. ये देखिए, सबसे पहली वाली फ़ोटो ऊपर में जाएगी, उसके बाद फिर यहाँ नीचे आई, थर्ड वाली यहाँ पर आई, और तीनों में यहाँ पर देखिए आप मार्किंग हो गई है, ये मार्किंग हो गई। मैंने यहाँ पर से ये सेलेक्ट किया, ये सेलेक्ट किया, अब मैंने एक ये और एक ये, right click, fill serial number wise. ये देखिए, मैं दूसरा पेज ले लेता हूँ, ये पेज मैंने लिया। ये देखिए, आप चाहें तो मल्टीपल फ्रेम्स को भी सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे ये दो तीन चार। यहाँ पर फ़ोटो फिल करने के दो तरीके दिए हुए हैं। ये देखिए, एक तो फिल सीरियल नंबर वाइज और एक है फिल हॉरिजॉन्टल वर्टिकल वाइज। तो यहाँ पर मैंने चार फ्रेम सेलेक्ट किया है, एक हॉरिजॉन्टल ले लेता हूँ और तीन वर्टिकल ले लेता हूँ। Right click, fill horizontal vertical wise. तो इमेज जो वर्टिकल इमेज है वर्टिकल फ्रेम में जाएगी, जो हॉरिजॉन्टल इमेज है हॉरिजॉन्टल फ्रेम में जाएगी। ये देखिए, ओके, मैं दूसरा पेज ले लेता हूँ। ये देखिए, ये देखिए, मैंने यहाँ पर से एक दो तीन चार पाँच, पाँचों फ्रेम को सेलेक्ट किया है। मैं यहाँ से पाँच फोटोग्राफ ले लेता हूँ, एक दो तीन चार पाँच। आप लोग ध्यान से अभी देखिएगा कि इसमें सीक्वेंस वाइज फ़ोटो कैसे फिल होती है। मैंने राइट क्लिक किया, सीरियल नंबर वाइज। सबसे पहले जो भी आपके फ्रेम सेलेक्ट आपने किया है वो सीक्वेंस में आ जाएंगे और उसके बाद फिर वो फोटोग्राफ्स फिल होंगे। ये देखिए, यहाँ पर आप देखिए पहली फ़ोटो कहाँ फिल हुई, इधर, सेकंड फ़ोटो कहाँ फिल हुई, यहाँ, थर्ड फ़ोटो यहाँ, फोर्थ यहाँ, फिफ्थ यहाँ। इसी पीएचडी को मैं फोटोग्राफ्स को डिलीट कर देता हूँ एक बार, delete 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 delete. इसको मैं रोटेट कर देता हूँ, रोटेट करूँगा या कुछ भी कर देता हूँ इसको, जैसे मैं फ्रेम्स के सीक्वेंस को चेंज कर देता हूँ। इसे मैंने यहाँ रख दिया है, इसे मैंने यहाँ रख दिया, इसे मैंने यहाँ रख दिया और इन दोनों को सेलेक्ट किया, इसको मैंने छोटा कर दिया, और इसको अल्ट के साथ डुप्लीकेट करके एक बड़ा कर दिया, ठीक है। मतलब हमने फ्रेम के सीक्वेंस को चेंज कर दिया है। अब देखिए मैं क्या करता हूँ, सभी फ्रेम्स को शिफ्ट बटन दबाए रखते हुए सिलेक्ट करता हूँ। मैंने यहाँ पर तीन, चार, पाँच, छः, छः फ्रेम सेलेक्ट कर लिया है। अब आप देखिए इसमें मैं दोबारा फ़ोटो फिल करूँगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक छः। Right click, fill serial number wise. सबसे पहले क्या हो रहा है देखिए, फ्रेम के सीक्वेंस को वो चेक कर रहा है, अरेंज कर रहा है और उसके बाद फोटो फिल होने स्टार्ट होंगे। ये देखिए, पहली फ़ोटो पहले फ्रेम में, दूसरी फ़ोटो दूसरे फ्रेम में, तीसरी फ़ोटो तीसरे फ्रेम में, सीक्वेंस वाइज यहाँ पर फोटो फिल हो रहा है। आप खुद से मैनुअली फ्रेम्स क्रिएट करें, चाहे मार्केट का कोई सा भी टेम्पलेट आप इस्तेमाल करें, आपको फ्रेम को रीनेम करने या कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है कि frame one, frame two, frame three, frame four, ऐसा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। वो ऑटोमेटिक सीक्वेंस में ही लेगा फ़ोटो को।